श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत हमारे आज के इस एपिसोड में। फ्रेंड्स, ये जो एपिसोड में आज हम बात करेंगे कि आपको अक्सर ये एक सवाल बहुत ही सताया जाता है, जब भी आप कोई नया मकान परचेस करते हो या फिर कोई कोई घर रेंट पे लेते हो, कोई ऑफिस रेंट पे लेते हो, तो वहाँ पे कई लोग आपको ऐसा कहते हैं कि भाई आपने घर के दरवाजे पे कुछ ऐसा शुभ चिन्ह या कोई भगवान की फोटो तो नहीं लगाई। तो अक्सर आप ये दुविधा में होते हो कि मैंने ऐसे बहुत सारी वीडियो देखी है, वहाँ पे घर के मुख्य द्वार पे गणेश जी की फोटो लगाने का कहा है, जिससे हमारे हर तरह के विघ्न दूर होते हैं और हमें सुख, शांति, समृद्धि और रिद्धि सिद्धि प्राप्त होती है। बट उसमें बहुत सारे तथ्य आ जाते हैं कि भाई फोटो कैसी होनी चाहिए, फोटो में क्या-क्या होना चाहिए, गणेश जी की जो सूंड है वो राइट साइड की ओर होनी चाहिए, लेफ्ट साइड की ओर होनी चाहिए, गणेश जी लगाए ना लगाए, लगाए तो किस तरह से लगाए, बाहर भी लगाए अंदर भी लगाए। तो ये जो बहुत सारे सवाल होते हैं ना, तो उस सवाल का आप लोगों को कभी जवाब नहीं मिलता। तो यहाँ पे क्या होता है, फिर हम मुख्य द्वार पे कुछ लगाते नहीं हैं, क्योंकि हम फिर हम किस्मत के भरोसे पे छोड़ देते हैं। ऐसे कई मैंने ऐसे केस स्टडी में मैंने ऐसे बहुत सारे घर देखे हैं। आज मैं उन सब व्यूअर्स के लिए एक यहाँ पे एक टॉपिक शेयर करूंगा। चाहे मेरा टॉपिक आपको थोड़ा कॉमन लगेगा क्योंकि आपने ऑलरेडी ये नॉलेज कहीं से प्राप्त की होगी, बट इस टॉपिक के अंदर आपको ये थोड़ा ज्ञान मिलेगा जो आपको आपके घर के अंदर गणेश लगाने से क्या फ़ायदा होगा। और ये गणेश जी लगाने का दो ही रीज़न है। एक तो आपके घर के अंदर से दरिद्रता प्रवेश नहीं करती, घर में सुख शांति समृद्धि रहती है, रिद्धि सिद्धि का वास रहता है, बरकत रहती है। अगर आप चाहते हो कि घर के अंदर बरकत रहे, दरिद्रता आपके घर के आसपास ना भटके, आपके घर के अंदर शुभ मांगलिक प्रसंगों की हार माला लग जाए, आपके हर शुभ कार्य में कोई भी प्रकार का विघ्न ना आए, तो कृपया मैं इस वीडियो में जो दिखा रहा चाह रहा हूँ वो आप अंत तक देखना। फ्रेंड्स, अब हम टॉपिक, टॉपिक पे लेके बात करेंगे। फ्रेंड्स, आपको अभी यहाँ पे दिख रहे होंगे गणेश जी का चित्र। ये जो चित्र हमने आपको दिखाने के लिए बताया हुआ है कि गणेश जी का जब भी आप चित्र आपके घर के नए नया घर ले रहे हो या नई ऑफिस ले रहे हो और मुख्य द्वार पे आप गणेश लगाने की सोच रहे हो, प्लानिंग कर रहे हो गणेश देव को, तो चित्र कहना कैसा होना चाहिए, प्रतिमा कैसी होनी चाहिए। अक्सर लोग मूर्तियां लगाते हैं, यहाँ पे मूर्तियां नहीं लगानी, हमें फोटो लानी है। और जो घर के बाहर जो फोटो लगाओ उसी की कॉपी इमेज घर के अंदर की फोटो लानी है, बट उसको किस तरह से लगाना है यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। तो आप सभी देखेंगे कि ये गणेश जी है। तो सबसे पहले आप जब भी बाजार में जाओ और गणेश जी की चित्र लेने जाओ तो वहां पे देखना उनके हाथ में एक लड्डू होना अवश्य होना चाहिए।
क्योंकि लड्डू में गणेश जी का प्रिय में प्रिय लड्डू है, लड्डू बिना गणेश जी अधूरे है। उनकी एकाग्रता के लिए, उनके प्रश्नचित्त के लिए, उनकी आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए उनको लड्डू प्रदान किया जाता है। अगर गणेश जी के हाथ में लड्डू नहीं है तो वो फोटो गणेश जी का नहीं है, ऐसा कहा जाता है। गणेश जी की प्रसन्न मुद्रा में आप चित्र ढूंढिए और उनके हाथ में लड्डू होनी चाहिए, ये खास है। दूसरी नोटिफिकेशन यहाँ मैं आपको दे रहा हूँ, उनकी ये जो सूंड है ये लेफ्ट साइड टर्न हुई होनी चाहिए। यहाँ पे बहुत तथ्य मिलेंगे, बहुत सारी आपको यहाँ पे ऐसी भी स्टोरियाज मिलेगी कि गणेश जी की सूंड राइट साइड चाहिए या लेफ्ट साइड चाहिए। तो यहाँ मैं आपको कह देता हूँ, अगर गणेश जी की सूंड राइट साइड की होगी तो उनके लिए विशेष प्रकार की पूजा की जाती है, भोग की जाती है, विधि विधान किया जाता है और उनमें बहुत ही संभालना पड़ता है। कुछ भी अगर आपसे गलती हो जाती है तो उसमें हमें दंड का सामना करना पड़ता है। और जो लेफ्ट साइड की जो सूंड है, उस उस गणेश जी का जो चित्र है वो एकदम भोलेपन वाले गणेश जी है। वहाँ पे कोई भी ऐसी विधि विधान पूजा का विशेष महत्व नहीं है। वो बहुत ही प्रसन्नचित मुद्रा में होते हैं और उनमें कुछ भी गलती होती है तो हमें तुरंत क्षमा माफ क्षमा अर्चना मिल जाती है। यानी घर के मुख्य द्वार पे, ऑफिस के मुख्य द्वार के बाहर की तरफ अगर गणेश जी का चयन करना है तो उनके सीधे उल्टे हाथ यानी लेफ्ट साइड मुड़ी हुई सूंड और हाथ में उनके लड्डू। और दूसरी हम बात करेंगे विशेष के उनके मूषक यानी एक चूहा होता है, उनका जो प्रिय वाहन है वो भी अवेलेबल होना चाहिए। बट अगर वो भी नहीं है उस चित्र के अंदर तो वो चित्र अधूरा है। यानी उल्टे हाथ लेफ्ट साइड मुड़ी हुई सूंड, हाथ में लड्डू और चरणों में मूषक, यानी उनके चूहे का चित्र, उनका वाहन। तो ऐसे ही गणेश जी की एक प्रतिमा लेके आइए और आपके घर का कोई भी प्रकार का vastu दोष हो उसका बिना तोड़फोड़ विधि विधान करना हो तो यह आज एक टिप्स के रूप पे ये मैं आपको पेश कर रहा हूँ। अब ये एक चित्र आपको दो लेके आना है और आपको कहाँ लगाना है और क्यों लगाना है, तो हम बताते हैं कि अगर आप गणेश जी घर के मेन द्वार पे लगाने की तमन्ना है आपको, यानी घर के अंदर और बाहर, तो यहाँ पे हम बताएंगे कि गणेश जी को घर के अंदर क्यों लगाया जाता है। तो गणेश जी को अगर आप घर के अंदर लगाना है तो किस तरह से लगाना है, ये यहाँ पे आपको ये टॉपिक मैं क्लियर करके दे रहा हूँ। आपको गणेश जी का जो चित्र है, समझो अभी हम घर के अंदर खड़े हुए हैं इस पिक्चर के अंदर, तो गणेश जी को आपके घर के जो मुख्य द्वार है, मुख्य द्वार की सेंटर में गणेश जी का चित्र लगाना है इस तरह से। ये देखिए, जिस तरह से ये घर के अंदर की तरफ मुख्य द्वार में घर के अंदर अंदर की तरफ का पार्ट है, तो गणेश जी का चित्र यहाँ पे इसलिए अंदर लगाना है क्योंकि गणेश जी का जो मुख है वो मुख शुभ करता है, यानी रिद्धि सिद्धि दाता है, शुभ करता है। यानी जब भी आप घर के बाहर जाओ तो आप उनके मुखावर्दिन मुख का दर्शन करके जाओ, मुख के पूजन करके जाओ और उनको मुख को फेस करके जाओ। यानी आपके हर कार्य में शुभता होगी, हर कार्य का सद्र फल मिलेगा और कोई भी प्रकार का विघ्न नहीं आएगा। क्योंकि गणेश जी का जो मुख है मुख है वो आपको पॉजिटिविटी देता है, प्रसन्नता देता है, आशीर्वाद देता है और घर में रिद्धि सिद्धि बरकत और लक्ष्मी की वृद्धि करता है। इसलिए विघ्नहर्ता, इनको एक नाम और दिया गया है विघ्नहर्ता। आपके लाइफ के अंदर कोई भी प्रकार के विघ्न है तो वहां पे गणेश जी ही आपके घर के अंदर के दरवाजे पे दरवाजे पे घर के अंदर की साइड, घर के मध्यम स्थान पे गणेश जी का चित्र हो और उनका मुंह घर के अंदर हो, यानी हम उनका दर्शन कर सके। इसी तरह गणेश जी का जो पीछे का पीठ का वाला भाग है वो हमेशा हमारी दीवार पे चिपक के रहेगा और बाहर से जब हम घर के अंदर आ रहे हैं तो वहां पे वो गणेश जी का हमें किस तरह से चित्र लगाना है वो भी मैं यहाँ आपको क्लियर कर दूं। समझो ये आपके घर का बाहर का फेस है, आउटर फेस है, ये मेन एंट्रेंस से बाहर थोड़े सुशोभन है और ये आपके घर का मेन एंट्रेंस आउटर साइड। अब यहाँ पे जो हमें गणेश जी की प्रतिमा लगानी है तो वो आपको जो अंदर हमने प्रतिमा लगाई है उसी प्रकार यहाँ की प्रतिमा आपको उसके एग्जैक्टली पीछे, फ्रेंड्स यहाँ की जो प्रतिमा लगाएंगे वो गणेश जी के एग्जैक्ट पीछे, यानी सैंडविच। आपने कभी सैंडविच खाई होगी मार्केट के अंदर, तो वहां पे आपने मार्केट में सैंडविच देखी होगी, तो दो सैंडविच एक के ऊपर एक होती है और बीच में उसमें सब वेजिटेबल्स होती है। यानी यहाँ पे दो जो गणेश जी की मूर्ति है और उसके एक का मुख घर की अंदर तरफ रहेगा, दूसरी जो गणेश जी का चित्र है उनका मुख घर की बाहर की तरफ रहेगा। यानी जब भी आप घर से अंदर एंटर हो रहे हो तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई देगा, गणेश जी का मुख, यानी विघ्नहर्ता, यानी संकट मोचन, यानी चिंतामणि, हर तरह की प्रॉब्लम्स यहाँ पे सोल्व हो जाएगी। कोई भी प्रकार की एनर्जी, नेगेटिविटी एनर्जी, vastu दोष, नजर दोष, मेली चीज, बंधन दोष यहाँ पे आपके घर के अंदर प्रवेश नहीं करेंगी। दरिद्रता आपके घर के अंदर नहीं आएगी। यानी घर के अंदर जाएंगे तो जाते अगर हम ऊपर की तरफ देखेंगे तो गणेश जी का मुख दिख रहा है, जो हमारे लिए पॉजिटिव बात है, अच्छी बात है। और घर के हम बाहर निकलेंगे तो बाहर जाते समय भी हम देखेंगे तो गणेश जी का मुख का ही दर्शन हो रहा है। तो यहाँ पे ये क्लियर हो रहा है, अगर गणेश जी की कोई भी प्रतिमा, कोई भी चित्र आप ला रहे हो मार्केट में से, तो किस तरह से मार्केट में से जो चित्र आप ला रहे हो उसमें क्या-क्या होना चाहिए। एक तो गणेश जी का विशेष ख्याल ये रखना है, सूंड लेफ्ट साइड मुड़ी हुई होनी चाहिए, यहाँ पे एक लड्डू होना चाहिए, साथ ही साथ यहाँ पे मूषक होना चाहिए। यानी उनका जो है वाहन ये इसी तरह हम आपको बता रहे हैं कि घर के अंदर लगाना है, जो हमने आपको पिछली एपिसोड में बताई रहे ये इस एपिसोड के अंदर कि इस तरह से ही इनको लगाना है। एक जब घर से बाहर की तरफ जाओ तो गणेश जी का दर्शन होना चाहिए और फिर गणेश जी के दर्शन होना चाहिए, और घर के बाहर से अंदर आ रहे हो तो उनका मुख का दर्शन होना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने आपको बहुत ही एकदम अच्छी तरह से समझाने की कोशिश की है। अगर तो भी आपको इस टॉपिक में कुछ समझ नहीं आ रहा तो मेरा इस मोबाइल नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। और आपकी कोई का मन का कोई भी ऐसी सवाल हो कि vastu रिलेटेड हो, घर में कोई गैजेट रखना हो तो आप हमें कॉल कर सकते हो या हमें मैसेज कर सकते हो। उस पर हम ऐसी कोई भी एक वीडियो बना के आपको समझाने की कोशिश करेंगे। हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव।